Transmitting Values में जो सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक था वो है Child Experiences, Violence and Disaster. यानी बच्चों को इस तरह के तजुर्बात भी तो हो सकते हैं कि जिसमें उसको किसी वायलेंस का या किसी तबाही और बर्बादी का सामना करना पड़ा हो और फिर उसके अंदर उस ए, उसके असरात इतने गहरे हो गए हों कि उसकी तमाम ज़िंदगी उससे अफेक्ट हो सकती हो। मिसाल के तौर पर वॉर्स और वेपन्स, तो भाई जहाँ जंग लगती है, जहाँ गोला बारूद बरसता है, बहुत सी मौतें होती हैं, लोग घर से बेघर होते हैं, वहाँ पे बच्चे चूँकि मासूम हैं, उनके मासूम जहन है, उन्होंने दुनिया नहीं देखी, वो नहीं जानते कि यह सब क्यों हो रहा है, इसके पीछे क्या है। उनको जो बज़ाहिर नुकसान पहुँचता है वो उससे बहुत खौफजदा हो जाते हैं और उनके जहनों पे स्ट्रेस है। फिर कुछ हादसात हो सकते हैं, कैटास्ट्रॉफीज़, जैसे ज़लज़ला आ गया या सैलाब आ गया, तो सबसे पहले वो बच्चे जो हैं वो मुतासिर होंगे, उनको ग़िज़ा नहीं मिलेगी, उनको तालीम नहीं मिलेगी, वो घर से बेघर हो जाएंगे और बीमारियों का शिकार होंगे। कई तो बेचारे जान से हाथ धो बैठते हैं, लेकिन अगर वो बच भी जाते हैं तो वो तलख तजुर्बात उनके जहन से नहीं जाते। इसी तरह अगर ऐसे इलाके जहाँ पे कोई कोई आफत आ गई, ख्वाह वो जंग ही क्यों ना हो, तो लोग जान बचाने के लिए ख़ानदान के ख़ानदान दूसरे मुल्कों में मुंतकिल हो जाते हैं और ऐसा अब दुनिया में होता है। अब जब वो मुंतकिल होते हैं तो जो उनका घर है या जो उनका कुदरती उनका माहौल था वो उससे दूर होते हैं। ये भी उनके लिए बहुत बड़े स्ट्रेस की और उनको एक बहुत बुरे तजुर्बे से गुजरना पड़ता है। अब्यूज़ अब्यूज़ पूरी दुनिया में किसी न किसी तरह से जारी है, ख्वाह वो सेक्सुअल अब्यूज़ हो, ख्वाह वो आ, कोई नेगलेक्ट हो या किसी ने फिज़िकली कोई टॉर्चर किया हो किसी को, क्योंकि बच्चे कमज़ोर हैं ना, वो रेजिस्ट नहीं कर सकते, तो अब्यूज़ का रेट बच्चों में पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा है। फिर डेथ और सिकनेस ऑफ डियर वंस, किसी की मौत हो गई वालदैन में से, या कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई हादसा ऐसा जिसमें कुछ तबाह बर्बाद हो गया, प्लेन के हो सकते हैं, किसी भी चीज़ का हादसा हो सकता है, तो वो बच्चे के जहन से जाता नहीं। लेकिन क्या हम उनकी मदद कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। अब इसमें ऐसा है कि अगर तो बच्चा बहुत छोटा है, अभी इन्फेंट है, तो उसके तो जो रोज़ के मामूलात हैं, जैसे उसको अगर खाना मिलना शुरू हो जाए, उसको दूध मिले, उसको बेड टाइम मिल जाए, उसको सुलाया जाए, उसको हग किया जाए, सीने से लगाया जाए, तो वो तो चूँकि अभी कुछ नहीं समझता, उसकी जो वो ज़रूरियात है पूरी हो जाएंगी, तो वो ज़िंदगी की तरफ लौट आएगा। इसी तरह जो प्री स्कूलर्स हैं, उन्हें हमें ये रीअश्योर करवाना पड़ता है, उनको बताना पड़ता है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, अभी कोई आपका नुकसान नहीं हुआ, हम आपके करीब हैं ना। और फिर आप उनके साथ हों और उनको मौका दें कि वो अपने जज्बात का इजहार करें, डायलॉग के ज़रिए बोल के बताएं, बोल सकते हैं तो लिख सकते हैं तो लिख के बताएं, इससे उनका कैथार्सिस होगा। फिर ये कि जो बच्चे हर तरह के हर उम्र के हैं, उनके साथ भी हमें यही करना है कि जैसे हमने कहा कि जी ऑब्जर्वेंट ऑफ their behaviour, हमें क्या करना है, उन बच्चों को ऑब्ज़र्व करना है और देखना है कि कौन सा उनका ऐसा बिहेवियर है जो एबनॉर्मेलिटी की तरफ जा रहा है। क्या चुप बैठे हैं, अलग बैठे हैं, या खा नहीं रहे, या सो नहीं रहे। तो जो मसला होगा पहले उसको आइडेंटिफाई करेंगे, फिर उनको फिज़िकल कंफर्ट देने की कोशिश करेंगे। हमारी कोशिश होगी कि हम वो तमाम सहूलियात उनको फ़राहम करें कि अगर उनके वालिदैन होते तो उनको देते। फिर हम ये कह रहे हैं कि हमें उनको जो रोज़मर्रा की उनकी एक्टिविटीज़ हैं उनको बहाल करना है। कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि आप उनको रेत या पानी या मट्टी उसमें खिलाएं, वो खेलें उनसे, तो उससे भी उनका कैथार्सिस होगा, वो अपना गुस्सा, अपना एग्रेशन, अपना दुख उसमें निकाल सकते हैं। फिर हम कहते हैं कि जी हम फिज़िकल एक्टिविटीज़ को इस तरह की करवाएं, यानी हम बच्चों को वर्जिश करवा के, खेल करा के ऐसी चीज़ों में मशगूल रखें कि वो जो जो उनके अंदर एक वो भरा पड़ा है सब वो बाहर आ जाए। फिर अगर वो स्कूल एज के बच्चे हैं, स्कूल जाने वाले, तो फिर हमें क्या करना है, हमें उनसे सवालों जवाब करने, डायलॉग, बातचीत करनी है प्यार से, मोहब्बत से। भाई क्या हुआ है, आप क्या सोच रहे हैं, कौन सी चीज़ आपको परेशान कर रही है। फिर उसके इर्द गिर्द सेफ्टी मेजर्स करने हैं कि अब वो जो वाक़या उसने देखा है कभी उसके सामने दोहराया ना जाए, कोई तस्वीर, कोई बात, कोई ख़बर उसके साथ दोबारा ना की जाए, ताकि वो उस क्राइसिस में से, बहरान में से निकल सके। फिर ये कि हम ये कहते हैं कि उसको हम एक्सपोजर टू मीडिया देते हैं ताकि वो देखे कि लोग दुनिया के अंदर भी और लोगों के साथ ये सब कुछ हो रहा है और उनको भी इसी तरह से रेजिलियंस की तरफ आना है। उसको ऐसी एग्जाम्पल्स दी जाएं कि जैसे अगर कोई बहुत सी ऐसी मूवीज़ हैं जिसमें प्लेन क्रैश हो गया और लोगों ने सर्वाइव किया, तो उसको सर्वाइवल की, रेजिलियंस की इनपुट दी जानी चाहिए, स्टोरीज़ बतानी चाहिए ताकि वो उससे सीखे। और फिर ये कि हमें आखिर में उनको हर तरह से ऑर्गेनाइज्ड लाइफ की तरफ वापस लेके आना है, एनकरेजमेंट से, हौसला अफजाई से, बातचीत करके, ताकि वो अपने स्ट्रेस को भूल के अपनी ज़िंदगी में वापस आएँ।